आप लोग दिन राद दोड कर रहे हैं आप अपने स्वास्त की भी चिंता किलिए पानी बहुत पीना चाहिए इतना ज़ादा पानी पीएंगे तो आपको हौद स्वास्त के लिए पे ठीक रहेगा महाराष्टर जाना है पिर तेलंगना जाना है तो इतने कम सबे में मैं ज़्यादा बात तो नहीं कर पाऊंगा पाई गर्मी में आप लोग दिन राद दोड कर रहे हैं आप अपने स्वास्त की भी चिंता किलिए और क्योंकि चुनाव के दिनों में पत्रकार साथ्यों को दिन राद दोड़ना पड़ता है मिडिया की कॉम्पटिशन भी इतनी है कि आपके वो समय से आगे दोड़ना पड़ता है मैं तो यही प्राशना करूंगा आप सब पुराने साथियों को कि अपने स्वास्त का जुरूर ध्यान रखे और मैं हमेशा कहता हूँ कि पानी बहुत पीना चाहिए इतना जादा पानी पीएंगे तो आपको हौद स्वास्त के लिए पे ठीक रहेगा और एनर्जी भी मैंटेन डहती है आज तीसरे चरण का मद्दान है मैं देश वास्यों को विशेश रुप से आगर करूंगा कि लोकतंत्र में मत्दान इस सामान्य दान नहीं है हमारी देश में दान का एक महत्मय है और उसी भाव से देश वासी जादा से जादा मत्दान करें आज तीसरे चरण का मत्दान है अभी और करीब करीब तीन सप्ता चुनाव अभ्यान चलेगा चार मत्दान के दोर आगे भी है मेरा गुजरात में मत्दार के नाते यही एक जगा है जा मैं रेगूलर मत्दान करता हूँ और अमित भाई यहां से भार्तिय जन्ता पार्टी के उमिद्वार के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं मैं कदरात को ही आंदर से आया हूँ अब ही गुजरात में हूँ मत्दप्रदेश जाना है महाराष्टर जाना है पिर्टेलंगना जाना है तो इतने कम सबे में मैं ज़्यादा बात को नहीं कर पाऊंगा लेकिन मैं गुजरात के मत्दाताओं को भी और देश के मत्दाताओं का भी तो देश से आभार बेक्ते करता हूँ जो उत्साओं मंग से मत्दान में हिस्सा लेते हैं हम लोगों ने देश में भारत की चुनावी प्रक्रिया एक ऐसी है चुनावी मैनेजमेंट कैसा है और दुनिया के लोकतंत्र के लिए यह बहुत ही बड़ा सीखने योग एक्जम्पल है दुनिया की बड़ी-बड़ी उनिवर्सिटी ने के स्टेडी करना चाहिए आज दुनिया में करीब 64 कंट्रीज में चुनावी है उन सब का कंपरिजन करना चाहिए और यह वर्ष एक प्रकार से लोकतंत्र का उत्सव नजरिव भारत में पुरी दुनिया में है और भारत ने दुनिया में जो भी अच्छी चीजे है वो चुनावी ववस्ता में विच्छित की है और मैं मानता हूँ कि इलेक्षन कमीशन इसके लिए बहुत बहुत अभिनंदन का अधिकारी है आप सब मिडिया के मित्र तो अब भारत में 900 से ज़्यादा टीवी चैनल से है 5000 से ज़्यादा देहिनी का अख़बार निकलते है और वो तो पुरी तरह जुनाव के रंग में रंग जाते है और इसलिए हर एक का प्रयास और यही मंथन है जो लोगतंत्र को भी मजबूत करता है और देश को भी मजबूत सरकार देता है तो मैं इसमें योगदान देने वाले लोगतंत्र के महा यग्यम है जो भी जितनी आहूती दे रहा है सब अभिनंदन के अधिकारी है मैं फिर से देश वासियों को यही कहता हूँ कि आज गुजरात में और जहां जहां चुनाव का मद्दान का दिवस है भावत भारी मात्रा में मद्दान करे लोगतंत्र के परवो को मनाए उत्सव के रुप में मनाए